मोवी स्टार्ट होती है और हमारी में क्यारेक्टर लूसी को देखते है लूसी अपने दो फ्रेंड्स के साथ अपने रूम में बेटी थी उसकी फ्रेंड का नाम नादिन और एमेंडा था लूसी के साथ रहती थी यहां लूसी उन दोनों को अपने ब्रेकप्स की स्टोई सु चुके थे इसके बाद नेक सिन में लूसी अपने फ्रेंड्स के साथ रेस्टराण में थी वहाँ पर हमें पता चलता है कि लूसी एक आर्ट गैलरी की आर्टिस्ट है वहाँ वह एक लेडी एवा का नाम लेती है जो बहुत ही रीच थी एवा ही लूसी के काम को आगे बढ़ा कि वह एक टैक्सी है और बिना सोचे समझे उसमें बैट जाती है उसमें बैटा हुआ आदमी उसे कहता है कि एक प्राइवेट वी एकल है लूसी बहुत ही ज़ादा ड्रंग थी तो उसे कहती है कि मेरा प्राइवेट ड्राइवर बनकर इस कैप को स्टार्ट कर दो वह आदम बॉइफरेंड मैक्स के साथ रहना चाहती थी मैक्स उसके काम में पूरी मदद करेगा राद में फिर एक पार्टी हुई और अपने ऑफिस की तरफ से वो एक स्पीश देती है स्पीश में बहुत ही अच्छे से बात कर रही थी पर तभी मैक्स को किसी दूसरी लड़की के चुकी है यह सुनकर लूसी को बहुत जादा बुरा लगा उनका यहाँ पर ब्रेक अप हो जाता है क्योंकि मैक्स अभी वी अमेलिया से प्यार करता था मैक्स उसे कहता है कि एवा ने तुमें काम से निकाल दिया है एवा नहीं चाहती कि तुम फिल से उसके लिए काम करो इ निक उसे कहता है कि तुम जब चाहे जा सकती हो कार वेसे भी अनलॉक है इसके बाद वहाँ से चली जाती है वो घर आई और वहाँ पर उसके रूममेंट्स उसे सहारा देते है नेक्स दे उसकी फ्रेंड उसके साथ निक की टाय देखती है लूसी एज़े मेरी उस टाय को र खाली जाती है जाते हो एक मैकस और अमिलियां को देखती है उसे बात करनी थी इसलिए वर रिस्क जाने लगे पर वहां की मेरसर उसे अंदर जाने से रोक लेती है इसके हाथों में एक thrashback था और thrashback लेकर वो रेस्टॉर्ण में किसी को भी allow नहीं करते थे यह सब जब चल रहा था तो Max भी उसे देखता है पर उसे ignore कर देता है वही बर पास में Nick बेटा था वो Nick को भी high करती है उसे देखकर वो बाहर आ जाता है वो Nick को finally अपना नाम बताती है वो आपर एक लेडी उन्हें देखती है और उसे लगता है कि Nick Lucy को परिशान कर रहा है इसलिए उसके पीछे पढ़ गए उसे hit करती है पर इसके बाद Nick और Lucy साथ में जाने लगते है निक फिर उसे एक share में लेकर आता है वो एक बहुत बड़ा share था या निक उसे कहता है कि तुम पागल हो वो गहती कि तुम ऐसा क्यों कहे रहे हो Nick कहता है कि तुम खुदी देखो तुमने अपने X के सामान को collect किया है ऐसा कौन करता है वो गहती कि मैंने ये सब as a pair की निशानी collect किया है या निक उसके हाथ से मैक्स की टाय लेता है और उसे अपनी वाल पर लगा देता है वो उसे कहता है कि इस टाय को तुम कभी भी देख सकती हो लूसी को यसा बहुत पसंद आया वो उसे एक मारकर मांगती है इस मारकर से उसने मैक्स के साथ जो पल बिताय थे इसके बारे में कुछ लिखती है इसके बाद वो इस वाल को नाम देती है ब्रोकन हार्ट्स गैलरी इसके बाद नेकसिन में लूसी अपने घर पर थी मैक्स आकर लूसी को अपने साथ लेकर जाता है वो उसे और एक चीज दिखाता है कोई अपनी प्यार की निशानी वहाँ पर छोड़ कर गया था यह देखकर लूसी बहुत खुश थी लूसी उसे कहती है कि तुम्हें यहाँ पर एक आर्ट गैलरी ओपन करनी चाहिए यहाँ पर बहुत सारे ब्रोकन लोग अपनी मेमरी चोड़ने के लिए आ सकते है बाकी लोग इसे देखने के लिए आएंगे वो इसके लिए मना कर देता है क्योंकि उसे यहाँ एक होटेल खोलना था इसके बाद वहाँ पर उसका फ्रेंड मारकस आता है जो लूसी से एकरी कर रहा था लूसी उसे जित कर रही थी तो निक को उसके बाद माननी परती है वो फिर इस वाल का एक फोटो लेकर सोशल मीडिया पर अपलोड कर देती है जो वाइरल हो किया वाइरल होने के बाद लूसी को बहुत अच्छा लगा वो निक के शेड में जाती है और वहाँ पर वो निक और मारकस को कॉफी देती है वहाँ पर तभी एक लेडी आई वो अपनी बॉइफ्रेंड की निशानी लेकर आई थी वो से उस गैलरी में रखना चाहती थी लूसी ने उसका इंटर्विव लेया वो फिर उस में मेरी को अपने पास रख लेती है और कहती है कि जब तुम जाहो तब ये देखने के लिए आ सकती हो इसके बाद हम देखते है कि लूसी और निक का बॉन्ट अब गहरा होता जा रहा था वो साथ में बहुत सारी अलग-अलग जगा पर घुमते थे पर फिर भी उसके पास थोड़े से पैसे कम थे इसके बाद हम उन दोनों को बुक शॉप पर देखते हैं वहाँ पर लूसी मैक्स को देखती है मैक्स अपनी एरपॉड की के से भूल गया था वहाँ बर निक भी आया यहां निक मैक्स से मिलता है और इसा बताता है कि लूसी ने एक नई कमेंडा का बढ़्डे आता है सब लोग मिलकर इसे सेलिब्रेट करते हैं वहाँ और लोगों ने गाने भी गाए लूसी और निक बात कर रहे थे लूसी उसे खुश कपर देते हुए पताती है कि हमारी गैलरी मैक्सीन में छपी है इस उनक और दोनों बहुत खुश थैं इस उसे कहता है कि आज से पहले मैंने तुम्हें इतना खुश कभी नहीं देखा जब भी लूसी के साथ रहता है तो हमेशा बहुत खुश होता है वो लूसी से प्यार करने लग गया था निक उसे ये सब बाते करने से चुप करता है इसके बाद लूसी अपने फ्रेंड्स की घ करती है वो गहता है कि मुझे तुम्हें छोड़ना नहीं चाहिए था मुझे बहुत बुरा लग रहा है तो फिस उसके साथ पैच अप करना चाहता था हम जानते हैं कि लूसी के फेमस होने के बाद उससे मिलने के लिए आया है वो यहाँ भी अपने ही बारे में सोच रहा थ जो दोनों बात कर रहे थे तभी वहाँ पर निक आता है वो इसके लिए केक लाया था उन दोनों का साथ में देखकर वहाँ से चला जाता है वो दोनों भी रेक जगा पर वेट है वहाँ मैक्स उसके आखे बंद करने के लिए कहता है इसके बाद उसे वही टाय देता है और क कि मुझे bank से loan नहीं मिल रहा Lucy ऐसा नहीं करना चाहती थी पर उसे करना पड़ता है वो उदास थी और फिर भी उसे लग रहा था कि से continue रखना चाहिए मैक से बात देखकर उसकी मदद करता है और से एवा से मिलवाता है एवा उसके काम से बहुत ही इंप्रेस थी और इसी वज़े से उसे एक एक एक्जिविशन के लिए रेडी करती है रात में वो पने फ्रेंड से मिलने के लिए के उनसे वो break up की tips बांग रही थी क्योंकि अवो max के साथ break up करना चाहती थी इसे बाद next day वो max के पास गए उसे पुछती है कि अमेलिया और तुम्हारे बीच में हुआ क्या था Max कहता है कि तुम्हें जानना क्यों जाती हो वो गयती है कि मुझे सिब जानना है मैक्स कहता है कि मैं उसे बहुत प्यार करता था उसे शादी करना चाहता था अमिल्या इस कमिट्मेंट के लिए रेडी नहीं थी उसनों से मना कर दिया था इसी वज़े से उन दोनों में ब्रेक अफ हो गया था एमिल्या फिर उसे छोड़ कर पैरिश चली गई थी लुसी उसे गहती है कि अब हम दोनों को साथ में नहीं रहना चाहिए फिर वहां से उच चली जाती है इसके बाद लुसी को हम उसके रूम में देखते है उसके बास नीक आता है और से माफी मांगता है वो इसे कहता है कि मुझे अब लोन मिल चुका है इस सुनकर वो बहुत कुछ हो गई थी वो इसे कहती कि मुझे भी एवा के एक्जिबिशन में हमारी आर्ट गैलरी को लगाने का मौका मिल गया है इस सुनकर वो दोनों बहुत एक्साइडेर थे वो गयती कि आज तक मेरे लिए कोई भी इतना खुश नहीं हुआ था इसके बाद वो दोनों मिलकर होटेल की हाला ठीक करते है इसके बाद वो साथ में वैट है वो निक से बुछती कि क्या तुम कल फ्री हो निक उसे कहता है कि हाँ वो इसे कहती कि मैं तुम्हें किसी से मिलवाना चाहती हो इसके बाद अगले दिन लुसी उसे अपनी मदर से मिलवाने के LGBTQ लिए लेकर गई उनसे मिलकर उसे बहुत अच्छा लगता है इसके बाद वो एक पियानो बजाता है जिस पर Lucy और उसकी मदर डांस करते है रात में वो दोनों साथ में थे Nick उसे एक जगा दिखाने के लिए गया जहाँ पर उसका एक छोटा सा प्राइवेट बार था वो दोनों मिलकर ड्रिंक करते है वो दोनों बहुत खुशत है और एक साथ इंटिमेट हो जाते है सुबा लूसी निक से पूछती है तुमने तो कहा था कि हम दोनों सिर्फ दोस्ती है निक कहता है कि हम दोस्त से बढ़कर है इसके बाद लूसी अपने फ्रेंज के साथ थी उसे निक का कॉल आता है निक उसे सप्राइज देना चाता था वो भी निक ने उसे जो जगा बता रही थी वहाँ वो उसका वेट करती है वो जो वेट कर रही थी तो होटेल के अंदर से निक एक लड़की के साथ बाहर आता है उस लड़की का नाम Chloe था निक की होटेल का नाम भी Chloe ही होता है ये देखकर वो समझ आती है कि निक ने अपनी Ace Girlfriend के नाम पर होटेल रखा था ये देखकर वो गुसे में वहाँ से जाने लगके निक उसे रोखने की कोशिश करता है पर वो नहीं रुखती थोड़े डाइम बाद निक उसे मिलने के लिए खर पर आता है वो वहाँ भी नहीं थी उसके फ्रेंड से उसके बारे में पूछ कर वो उसे मिलता है वो लुसी से कहता है कि हो मेरी एक्स थी मुझे ओर्डेल का नाम चेंज करना था पर पैसे ना होने की हो जैसे वो में कर नहीं पाया लुसी उसे कहती कि ये बाठ ठीक है वो अपि उसे नारास थी तो निक वहाँ से चला जाता है इसके बाद लुसी को हम काम करता हो देखता है वावर उसके पास एवा आती है वो उसे कहे थी कि मैं इतनी successful ऐसे ही नहीं बनी मेरे husband ने मेरे साथ break up कर लिया था उसके मेरे life से जाने के बाद मैंने उसकी ring को sale कर दिया इसे उसे बहुत सारे पैसे मिले थे और इसी से art gallery उसने open की थी और यह art gallery बहुत successful हो गई अगर मैं मेरे husband के बारे में ही सोचती रहती और sad हो जाती तो इतना successful कभी भी हो नहीं सकती यह सुनकर Lucy को अच्छा feel होता है इसके बाद Lucy अपने room में जाकर अपने ex की दियो है सारे सावान को बाहर फेक देती है और relax feel करती है इसके बाद हम Nick को देखते है निक मारकस से कहता है कि शायद मेरी तबियत खराब है मारकस कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है तुम्हारा सिर्फ दिल टुटाए निक कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है मारकस ने फिर उसे सब कुछ बता दिया वो गहता है कि Lucy ने ही तुम्हारा loan pass करवाय था ये सब उसने एवा से मिलकर किया था ये जानकर निक को रियलाइज हुआ कि उसने बहुत बड़ी गलती करती है वो फिर लुसी को ढूणने के लिए निकल पड़ा लुसी अपने आर्ट गैलरी में एक्जिबिशन कर रही थी वावर बहुत सारे लोग आये थे ये गैलरी सब लोगों को बहुत पसना आती है वो यहाँ बर एक स्पीच देती है अगयती है कि दिल तो सबका टूटता है पर किसी को भी हार नहीं माननी चाहिए दिल टूटने के बाद लोग काफी कुछ चीज़े सीखते हैं अगर मेरा दिल ने टूटता तो गैलरी कभी भी ओपन नहीं हो पाती लुसी कहती कि मेरा दिल फर्स टाइम तब टूटा था जब मेरी मदर ने हमारी यादे खो दी थी इस वज़े से उसे बहुत बुरा लगा था क्योंकि इस यादों में कुछ ऐसे मुमेंट है जिसे वो कभी भी भूलना नहीं चाती थी ये मुमेंट जाने के बाद भी उसने मुमान किया था इसी स्पीच के बीच में वहाँ बन नीक आता है लुसी उसे बुछ थी कि तुम यहाँ पर कर क्या रहे हो निक उसे कहता है कि जो मैप तुने फर्स दे देखा था वो किसी और ने नहीं तो मैंने ही लगाया था वो उसे क्लोई के बारे में बताता है कहता है कि क्लोई से वो बहुत प्यार करता था वो एक होटेल में ही मिले थे वो रिलेशन्शिप में आ गए और इसके बाद Chloe ने उस पर चीट किया था वो गयता है कि उसके बाद मैंने डिसाइड कर लिया था कि मैं किसी से भी प्यार नहीं करूँगा पर प्यार से मैं बच नहीं पाया मैं तुमसे मिला और मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करने लग गया Lucy उसे खुछ भी आंसर नहीं दे रही थी इसलिए हो वहाँ से जाने लगता है उसकी आखों में आसू भी थे यह देखकर Lucy समझ आती है इनिक एक्चुल में उससे बहुत प्यार करता है और वो भी अपनी फिलिंग्स उसके साथ शेर करती है उन दोनों ने फिर किस किया उनने देखकर सब लोग बहुत खुछ थे और इसी एक हैपी मुमेंट के साथ यह मुवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्स्पनेशन अच्छा लगता है तो प्लीज से लाइक और कमेंट शुरू करतीजेगा बहुत सारी मुवी इस लेकर आते रहता हो तो फ्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइक उन्हों ने मत भूलेगा और फिर से मिलेंगे और एक ने मुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये